कि दोस्तों नमस्कार मैं राकेश रॉयला अपने चनल पर आपका सागत करता हूं आज गाड़ी मेरे पास आई हुई है यह जो है मारूती की आटोमेटिक गाड़ी है जो एक्सल 6 है और आज इसी का रिव्यू देने के लिए जा रहे हैं जाए दोस्तों इस तरह की इसकी यह की है जिसके अंदर हमें दो पाइंट दियेमें लॉक और अनलोक के लिए तो इसमार्टिकी है यह और अच्छी की इस तरह की हमको सांदार इसकी लोक नजर आ रही है गाड़ी की और यह हम जो देख रहे से इसके हमें वाइपर मिल जाते हैं इसमें हमको सोले इंची के डायमेंड का डलाई विल मिल जाते हैं कुछ इस तरह के फिर उसके बाद हम थोड़ा उपर आते हैं ओ आर्बीम ट्रन इंडिकेटर के साथ हमको यहां मिल जाते हैं कुछ इस तरह से और हमको इसमें नीचे कैमर जो 360-degree camera है और यह सांदार look हमको जो side से नजर आ रही है इसकी chrome door handle हमको request sensor के साथ मिल जाता है इसक्रां का फिर हमको यह roof rails इस तरह की roof rails नजर आ रही है सांदार है काफी बड़ी है यह फिर उपर हम यह आ जाते हैं यह सारफन लूक को नजर आ है हम देख रहे हैं उपर हम यह जो चैया लोगो कुछ इस तरह से हमारे ये कैमरा आ गया है और ये बैजिंग गाड़ी में सेंसर आ गए है ये हमको दखाई दे रहे हैं गाड़ी का बूट इस पेस कुछ इस तरह है जिसमें हम दो सूटकेस तो रखी सकते हैं बागी नीचे भी छोड़ा इस पेस दिया हुआ है यहां भी समा इसी कुछ लुक है यह गाड़ी का पीछे वाला डोर है कुछ इस तरह का यह बोतल रखने के लिए हैं यह हमारे स्पीकर का आ गया और यह हमारे गाड़ी की सीटे हैं यह हमको कैप्टन सीट मिल जाती है इस तरह का कुछ हैंट रखने के लिए हैं डेस्ट मिल जाता है और यह हैड्रेस्ट हो गया कुछ इस तरह का हमको यह पाइंट मिल जाता है चार्जिंग का इस तरह की लुक हमको नजर आती है बैक साइड से देखने के पर यह हैड्रेस्ट आ गया है इस तरह का हमको कुछ इस इवेंट मिल जाता है यह हमारी बैक साइड की सीटे हैं जिसमें हम इसके बाद हम देखते हैं कि अच्छी स्पेस है इधार ओल्डर का फोल्डर मिल गया यह उपर हेंडिल आ गया गाड़ी का पकरने के लिए सामने हमको क्रॉम हेंडल दिखाई दे रहा है और यह हमारे सारे कंट्रोल आ जाते हैं विंडो को उपर इसी से कोपनी चेकरने के लि मिल जाता है इसका डिजिटल एम आइडी है और हमको यह सारी लोक इस तरह के नजर आ रही है यह हमारे नोची का आटो एपल कार पिले के साथ हमको टर्जे स्किन मिल जाता है नीचे हमको यह कंट्रोल मिल जाते हैं सब एसी कंट्रोल है यह नीचे हमको यह वेंटिलेटर सी का कंडूल मिल जाता है charging point मिल जाता है यहाँ का पोलडल मिल जाते हैं तो यह हमको automatic gear lever मिल जाता है और इसके बाद हमारा यह आगया headache आ गया इसके अंदर भी काफी space है किसके बाद हम यह glove box मिल गया इसके अंदर भी space पर इस तरह की हिसना घ्रेशिय कि लोकारी ती उपर नो यह मिल झाथा और इसमे के लिए हम रखने के लिए हैं यह हमारे लाइट और फिर यहां पर मिर्ल मिल जाता है लाइट के साथ में से इस तरह भी मिल जाता है दूसे साइड में भी 1500 CC का हमको इसमें इंजन मिल जाता है और 102 BHPA की पावर मिलती है 113 से 17 लाग तक इसकी अन्रोड कीमत है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद सो मच